आईपेल के 13 सीजन का 52 मैच रॉयल चलेंजर बैंगलोर्स और सन्राइजर हैदराबाद के बीट आज शाम साड़े साथ बजे शार्जा क्रिकेट स्टीरियम में खेला जाएगा दोनों टीमों के लिए यह मुकाबला बेहद एहम है अगर रॉयल चलेंजर बैंगलोर्स आज का मैच जीतती है तो वो सीधा प्ले आफ में पहुँच जाएगी वहीं दूसरी ओर अगर हैदराबाद इस मुकाबले को हार जाती है तो उसे प्ले आफ के लिए किंग सिलेवन पंजाब, राजिस्थान रोयल्स और कोलकता नाइट राइजर्जर के मैचों के नतीजे का इंतजार करना पड़ेगा प्ले आफ में पहुच जाती है तो वो टूर्नमेंट से बाहर हो जाती लेकिन पिछले मुकाबले में रिधिमन सहा ने कमाल की बल्ले वाजी की और मात्र 45 गेंदों में 89 रन मना कर हैदराबाद को जीत दिलाने में एहम भूमी का निभाई हैदराबाद के कप्तान डेविड वारनर भी काफी अच्छी ले में लग रहे हैं ऐसे में बैंगलोर के गेंदबाजों को इनको रोकना काफी जरूरी हो जाएगा वहीं दूसरी ओर RCB के देवदत पडिकल काफी अच्छी ले में हैं और उन्होंने मुंबई के खिलाफ मात्र 45 गेंदों में 84 रन मनाये थे ऐसे में हैदराबाद की गेंदबाजों पर इनको सस्ते में पविलियन भेजने का दारोंदार होगा इस सीजन में सन्राइजर हैदराबाद और रोयल चैलेंजर बैंगलोर दूसरी बारामने सामने होंगे पहले मुकाबले में बैंगलोर ने हैदराबाद को 10 रनों से हरा दिया था इस मुकाबले में भी बैंगलोर हैदराबाद को हरा कर अपनी जीत देच करना चाहेगी और अपनी जगा भी पक्की करना चाहेगी हैतरबाद भी अपने पिछली हार का बदला लेना चाहेगी इस मुकाबले में कौन होगा विजेता और आपकी फेवरेट टीम कौन है ये हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं साथ ही देश, दुनिया और IPL से जुड़ी पलपल की अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए अमारा डिजिटल चैनल TV9 भारतवर्ष न्यूज और क्रिकेट का एक्स्क्लूसिव दोज हर रोज अभी सब्सक्राइब करिए TV9 भारतवर्ष का यूट्यूब चैनल लोगाउन करें IPL2020.TV9 भारतवर्ष.com पर जवाब दीजिये आसान से सवालों का और जीतिये धेर सारे इनाम हर रोज पैनासोनिक इंडिया खास बास्वती राइस और पी सेफ के गिफ्ट हैंपर्ष